बिना दही, बिना सोडा, बिना बेकिंग पाउडर के फुले फुले गुब्बारे जैसे सुपर Soft Naan आप भी घर पर बना सकते हैं। इसी के साथ बनाएंगे काजू मखाने की टेस्टी सब्ज़ी जो बनेगी सीधे प्रेशर कुकर में, लेकिन स्वाद आप भुलाई नहीं भूलेंगे।
तो चलिए फिर बनाना शुरू करते हैं।
तो सबसे पहले दोस्तों हमें लेना है एक कुकर। इसमें हमें दो टमाटर डालने हैं जिसे मैंने हाफ कट किया है, दो हरी मिर्च, दो छोटी प्याज और कुछ साबुत मसाले। तो मैंने यहाँ पर दो इलायची, एक छोटा टुकड़ा दालचीनी, तीन लौंग और सात से आठ काली मिर्च ली है। इसमें हम आधा कप makhana और वन फोर्थ कप टुकड़ा काजू डालेंगे। तो आज हम सीधा प्रेशर कुकर में ही काजू मखाने की सब्ज़ी बनाएंगे जो सबसे आसान और टेस्टी बनेगी। इसमें पानी डालकर इसका ढक्कन लगाना है और इसे हम दो से तीन सीटी आने तक पकने देंगे। दो कप मैदा, आधा चम्मच शक्कर, one tablespoon milk powder, half teaspoon नमक डालकर इसे मिक्स कर लिया है। और अब हम इसमें डालेंगे दो टेबल स्पून ऑयल। आपको सरसों तेल नहीं डालना है। दूध से आपको ये नान का आटा लगाना है। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों, अब आपको पानी या दूध कुछ भी नहीं डालना है। और इसे एक्टिवेट करने के लिए मैंने एक सैशे इनो लिया है, क्योंकि आज हम ना तो बेकिंग पाउडर इस्तेमाल करेंगे ना ही बेकिंग सोडा। इसे अच्छे से मिक्स करके तुरंत आपको आटा लगाना है। और सबसे अच्छी बात ये होती है कि इनो से बहुत जल्दी नान बन जाते हैं, आटा बहुत जल्दी फर्मेंट होता है। आप इसे सिर्फ पाँच मिनट रख के भी फटाफट और इंस्टेंट नान बना सकते हैं जो बहुत सॉफ्ट बनते हैं। हम सब्जी बना लेते हैं। तो दोस्तों चलिए अब हम कुकर को देख लेते हैं। तो सारा प्रेशर अब डाउन हो चुका है और ये देखिए जो प्याज, टमाटर, काजू मखाने थे वो सब अच्छे से पक चुके हैं। अब टमाटर के छिलके निकाल लेने हैं और ये सारी चीज़ें आपको डालना है मिक्सर के जार में। बस ध्यान यही रखना है कि वो थोड़ा ठंडा हो, गर्मा गर्म नहीं डालना है दोस्तों। और इसके एक स्मूथ पेस्ट हमें बना लेना है। चलिए अब जो पेस्ट है वो बन चुकी है और अब हम सब्जी की बाकी की तैयारी करेंगे। तो कढ़ाई में मैंने लिया है थोड़ा सा देसी घी, इसमें हाफ कप आपको काजू डालना है और इस पे अच्छे मार्क्स आने तक आपको इसे भूनना है। जैसे इस पे मार्क्स लगने लगे हमें इसे निकाल लेना है। इससे इसका क्रंच बढ़ जाएगा और बहुत ही जायकेदार सब्जी बनेगी। चलिए दोस्तों अब काजू हमने निकाल लिए हैं। अब इसी सेम कढ़ाई में हमें डालना है फिर से थोड़ा सा घी और एक कप मैंने लिए हैं मखाने। मखानों को भी हमें थोड़ा सा रोस्ट कर लेना है ताकि इसका भी स्वाद बढ़ जाए।
अच्छे से रोस्ट करने के बाद इसे भी निकाल लेंगे और अब फिर से कढ़ाई में हमें लेना है तेल। तो यहाँ पर मैंने तेल और थोड़ा सा देसी घी भी डाला है, आप घी को स्किप भी कर सकते हैं। इसमें डालेंगे आधा चम्मच जीरा, साथ ही मैंने सूखे मसाले में लिया है लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर और वन टेबल स्पून लहसुन अदरक का पेस्ट। इसे हमें अच्छे से भून लेना है। तो इसे अच्छे से भूनने के लिए ना आपको थोड़ा सा पानी ज़रूर डालना है, वरना ड्राई मसाले जल जाते हैं। अच्छे से भून लेने के बाद जैसे ये थोड़ा सा पक जाए, हमें इसमें तैयार की हुई पेस्ट डाल देना है जो हमने अभी बनाई है। साथ ही थोड़ा सा पानी भी डालेंगे क्योंकि जार में काफ़ी पेस्ट है। अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है और अच्छे से मिक्स करने के बाद इसमें हम डालेंगे थोड़ी सी कसूरी मेथी। तो ये रेसिपी बहुत टेस्टी बनती है, जल्दी भी बनती है। और इसमें हमने आधा कप दूध डाला है क्योंकि आज की रेसिपी में हम क्रीम का इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं। अच्छे से मिक्स कर लेने के बाद अब हम इसे ढककर पाँच मिनट के लिए पकाएंगे। जैसे ही हमने इसे पकाया, देखिए जो ऑयल है वो थोड़ा-थोड़ा सेपरेट होने लगा है। अब इसमें ये काजू डालेंगे और साथ ही मैंने इसमें तीन हरी मिर्च डाली है। स्वाद अनुसार नमक डालेंगे और थोड़ा सा गरम मसाला डालेंगे। अच्छे से मिक्स करेंगे और फिर से इसे ढककर पाँच मिनट के लिए पकाएंगे क्योंकि काजू को हल्का सॉफ्ट होने में टाइम लगता है। तो जैसे मैंने पाँच मिनट के लिए इसे रखा ना, आप देख सकते हैं सब्ज़ी का टेक्सचर कितना चेंज हो चुका है और इतनी क्रीमी और मज़ेदार सब्ज़ी तो आपने आज तक कभी खाई भी नहीं होगी। अब इसमें डालेंगे हम ये रोस्टेड makhana और थोड़ा सा पानी डालकर अच्छे से मिक्स करेंगे, हरी धनिया डालकर, और फिर से इसे हम पाँच मिनट के लिए ढककर पकाएंगे ताकि मखाने के अंदर भी मसालों का सारा फ्लेवर आ जाए। तो पाँच मिनट के बाद जैसे ही अब हम चेक करेंगे तो सब्ज़ी बनकर तैयार हो चुकी है। दोस्तों ये सब्ज़ी मेरे घर में जो गेस्ट आए थे ना, उन्होंने इतनी ज़्यादा तारीफ़ की थी, तो मैं आपको रिकमेंड करती हूँ कि आप ये रेसिपी ज़रूर एक बार ट्राई करना, आपके मेहमान काफ़ी खुश हो जाएंगे। तो जैसे मैं इसे निकाल रही हूँ, आप इसका टेक्सचर देख सकते हैं कितने आसान तरीके से आपने कितनी शानदार सब्ज़ी बना ली है। अब इसके ऊपर हमने फिर से ये थोड़े से फ्राई किए हुए काजू और हरे धनिया से हम इसे गार्निश करेंगे। और अब हम नान बनाते हैं। तो आटे ने रेस्ट कर लिया है दोस्तों, आप देख सकते हैं कितने अच्छे से ये फर्मेंट हो चुका है। अब इसमें से एक पेड़ा लेना है, इसे हमें थोड़ा सा बेल लेना है और इसके बीच में हम थोड़ा सा तेल और आटा लगाएंगे। इससे हमारे जो नान हैं वो काफ़ी अच्छे से फूलेंगे। और अच्छे से इसे इस तरीके से तेल और आटा लगाकर पैक करना है और इसे बेलना है। तो आपको ये नान ज़्यादा मोटे नहीं बनाने हैं दोस्तों, वरना अंदर से ये कच्चे रह जाएंगे। तो इस बात का बिल्कुल ध्यान रखिए। तो यहाँ पर देखिए हल्का सूखा मैदा मैंने डाला है और इसे अब हम बेल रहे हैं। अच्छे से बेल लेने के बाद इसके ऊपर हल्का पानी लगाना है और थोड़ी सी हरी धनिया और थोड़े से कलौंजी लगाकर हमें इसे चिपकाना है और फिर हम इसे तवे पर डालेंगे। तो गर्मा-गर्म तवे पर डालकर हमें इसे अलटते पलटते सेकना है। जैसे जैसे हम इसे सेकेंगे ना, देखिए मैंने यहाँ पर थोड़ा सा घी लगाया है, आप बिना घी के भी ये नान बना सकते हैं। और जैसे ही घी लगाकर सेकेंगे गुब्बारे की तरह ये नान फूल जाएगा और इसे देखकर आपको विश्वास भी नहीं होगा। तो ऐसे फुले फुले नान बहुत आसानी से आप भी घर पर बना सकते हैं, बिना दही, बिना बेकिंग पाउडर और बिना सोडे की। तो है ना बहुत ही आसान रेसिपी। तो आप भी ऐसे ही, अ, टेस्टी टेस्टी रेसिपीज़ बनाइए और अपने मेहमानों को, अपने घर वालों को खुश कीजिए। I hope आज की रेसिपी आपको बहुत पसंद आई होगी। रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ प्लीज़ दोस्तों।